नमस्कार में अप्रिया आज है 17 अगस्त चली जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची एक लाख चार हजार के पार बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है स्वास्ते वभा की तरफ से जारी के गें आखडों के नुसार बीते दिन पिछले 24 घंटे में बिहार में कुल मिलाकर 2187 नए मामलों की पुष्टी की गई है जिसके बाद बिहार में संक्रमेतों की कुल संख्या एक लाख 4,093 पर पहुँच गई है अगर प्रभाविजलो की बात करें तो अररिया में 19, अरवल में 21, और अंगाबाद में 113, बांका में 19, बेगुसराय में 54, भागलपूर में 117, भोजपूर में 52, बावन बकसर में 46, दरभंगा में 35, पुर्वी चमपारन में 96, गया में 15, गोपाल गंज में 71, जमुई मे 28, जहानबाद में 28, कैमूर में 6, कटिहार में 13, किशन गंज में 13, लखी सराय में 36, मदेपूरा में 35, मधुबनी में 127, मुंगेर में 50, मुझदफरपूर में 57, नालंदा में 90, नवादा में 18, पटना में 233, पुर्णिया में 82, रोहतास में 35, समस्तिपूर में 37, 366, मरीज ठीक हो चुके हैं, वहीं अब तक 537, लोगों की जान जा चुकी है बार की चपेट में आये बिहार के 19 जिलो के 9, लाख हिक्टेर फसल बरबाद, जैसे जैसे पिहार में COVID-19 प्रभावतों की संख्या बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे बार प्रभावत जिलो की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है आप दावभाग की तरब से जारी के गए जानकारी के नुसार बिहार में वर्तमान समय में कुल मिलाकर 19 जिले बार की चपेट में हैं इंजिलो में 251 प्रखंड में किसानों की 8.84 लाख हिक्टेर में लगी फसल को नुकसान हुआ है सबसे ज्यादा नुकसान मुजफर पुर्जिले के किसानों को हुआ है जहाँ पर 1.08 लाख हिक्टेर में लगी फसल की छटी पहुचुई है दूसरे नमबर पर 85.29 हजार हिक्टेर के साथ सीतामणी और तीसरे नमबर पर 83.54 हजार हिक्टेर के साथ दरभंगा जिला है सबसे नमबर पर 84.55 हजार है कहती हैं सुशान्त नहीं महेंदर सिंग धोनी है या वीडियो तब की है जब एमेजोनी ने परदे पर बखुवी काम किया था जिसको शेर करते वे बहन्स चुएता सिंग कीते ने लिखा एक वक्त था जब हमारे पास खुशिया थी पूर्फरधान मंत्री की पुर्णतिती पर उपमुख्य मंत्री सुशील कुमार मोदी ने दी श्रधांजरी बीते दिन पूर्फरधान मंत्री अटल विहारी वाजपई की पुर्णतिती पर उपमुख्य मंत्री सुशील कुमार मोदी ने उन्हें श्रधांजरी दी है जिसके के तहट बीते दिन विहार के भाजपा प्रदेश कारियाले में वर्चुल कारिक्रम का आयोजन क्या गया था जिसमें विहार के उपमुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी भाजपा के राश्वे महासरचेव राम माधव समेत भाजपा के सभी नेता ने हिसालिया था इस कारिक अब आप भी उत्री मैदान में आगामी विधान सबाच चुनाफ को ध्यान में रखते विए अब आमाद्मी पार्टी भी तैयारी में जुट गई है के अरविंद केज रिवार के जन्म दिवस के मौकी पर पार्टी पूरे राजबर में भ्रष्टाचार विरोध ही दिवस मना रही है सबी जगे से स्थानी भ्रष्टाचार के मुद्दे को लेकर विरोध किया जा रहा है इतना ही नहीं बीते दिन कई नई साथियों को भी पार्टी जॉइन कर रहाए गया है आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे डॉक्टर वश्ष नारायन सिंग की दॉक्टर वश्ष नारायन सिंग भोजपूर के निवासी थे और वो नेतर हाठ आवासी विद्याले के चातर रह चुके और 1962 में दसवी की बोड परिक्षा में उत्तिर्ण हुए थे पतना के साइन्स कॉलेग से उन्होंने पढ़ाई की थी साथ ही इस दोरान उनकी मुलाकात अमेरिका के प्रोफेसर से हुई थी जो उस वक्त पतना आए वे थे उनकी प्रतिवा को प्रोफेसर पहचान गय थे और उन्हें बर्कली आकर शोध कारे में शामिल होने का निमंतरन भी दिया था 1963 में वो कैलिफॉर्णिया विश्विद्याले में गय थी और 1979 में पीएसडी की उपाधी वहां से हासिल के थी पिताहिने उन्होंने पूरे देश में भारत का पिछला राजय माने जाने वाला बिहार को नई पहचान और नई उर्जा दिलाई थी वाशिंग्टन में उन्होंने गणित के प्रोफेसर के तोर पर काम किया और 1971 में वापस अपने मात्रे भूमी भारत आ गये महीं भारत पहुँचकर उन्होंने भारतिय सांखी की संसान कॉलकता और भारतिय प्रद्योगी की संसान कानपूर में काम किया था उनके दुनिया को साल 2019 में अलवदा कहने के बाद सरकार ने सामने आकर उनके नाम पर आरा इंजीनिरिंग कॉलेज का नाम रखने का एलान किया है चुनाव से पहले राज़त ने तीन अमेले को किया छे साल के लिए निलंबत राज़त का इनेताओं की वज़े से अपनी छावी को लेकर आए दिन सवालों की खेरे में नज़र आई है वही अब विधान सभा चुनाव से ठीक पहले राज़त ने रंडीमतियों को सुधारने क काम किया है जिसके तहत राज़त ने बीते दिन तीन अमेले को पार्टी से निश्कासित कर दिया है राज़त के तीन नेताओं को छे साल के लिए पार्टी से बाहर कर दिया गया है जिसके तहत राज़त की बाकिपुर वधाएक प्रेमा चौधरी फराज फातिमा और गयगा विधायक महेश्वर यादव को पार्टी ने 6 साल के लिए बाहर कर दिया है खबरों के माने तो यह 39 नेता पार्टी के खेलाफ उठ रहा रहे हैं आवाज के कारण बाहर निकाले गे हैं इस सीफे के बाद श्यामरजक को जदियू ने पार्टी से निकाला बाहर जदियू काबिनेट में उद्योग मंत्री और जदियू के बरिश नेता रहे चुके श्यामरजक को पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है मिली जानकारी के नुसार जैसे ही नितीश काबिनेट को इस बात की भनक लगी कि शायद श्यामरजक पार्टी छोड़ने वाले हैं और जल्द ही राज़त का हाथ थाम सकते हैं तो पार्टी ने यह कदम उठाया है रास्त्री अधेक्ष श्रितीश कुमार की सहमती के बाद का नाम नहीं ले रह सरकार की तरफ से एक अगस से लागू अनलोक तीन के गाईलाइन का अनुपालन करवाया जो रहा है एक अगस सी बात करें तो अब तक 51 माम ने दर्ज किया जा चुके हैं वहीं 70 व्यक्तियों को सलाखों की पीछे पहुचाए गया है इसके साथ ही सारवजिनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने वालों से बीते दिन पिछले 24 घंटे में 2,90,750 की राशी वसूली गई है सुशान सिंग राजपूत के दोस्त ने इस पूरे मामले में बहुत लोगों किफ चामिल होने की जताई आश्रंका सुशान सिंग राजपूत के मामले में उनके दोस्त गनेश हीर बढ़कर ने जो दावा किया है वो बेहधी चौक आने बाले है उनका कहना है कि सुशान सिंग राजपूत के जाने से पहले एक बड़ी पार्टी होई थी उसमें कई नामी गिरामी हस्तिया शामिल होई थी उस पार्टी में बहुत कुछ हुआ था जिसके बारे में सुशान सब कुछ जानते थे इस मामले में संदीब नाम के एक शक्स का नाम भी लिया गया है संदीब भी कुछ जानते थे हालoshima कि शुरवाती दोर में उन्होंने सुषांत के गुजर जाने की जानकारी देर से मिलने की बात कही थी दूसरी तरफ गनेश का यह हमी कहना है कि सुशान्द दिशा सालियान को लेकर कई बातों को जानते थे जिसकी जानकारी कुछ लोगों को लक चुकी थी सुशान्द की तरफ से अपनी जान देने की बात गलत है वो ऐसा करी नहीं सकते है उन्हें पता था कि सुशान के साथ किसने साज़ शरची है अगर उन्हें सुरक्षा मिलती है तो वो उन सभी का नाम सामने ले आएंगे आपदा राहत पर राज़त दे नितीश कुमार पर लगाए आरोप बिहार की गरिमा को तार तार कर दिया है नितीश कुमार ने अपने अभिभाशन के दौरा नेता प्रतिबख्ष तिजस्वी आदफ को बयान बाजी की है जो की बिल्कुल ही अनुचित है बिहार में सरकारी नौकरी के नाम पर भ्रहश्राचार किया गया है मुख्य मंतर नितिश कुमार को COVID-19 के मामने को लेकर हिम्मत नहीं है कि वो जमीन पर आकर इस बारे में चर्चा करें आप हवा में जाकर लोगों की सूध लेते हैं COVID-19 और बार के बीच केवल और केवल तेजस्वी ही काम करते नजर आए हैं 20 अगस तक महा गटबंदन से रिष्टा तोड़ सकते हैं जीतनराम मांजी एक बार फिर से जीतनराम मांजी का इल्टिमेटम सामने आ है राजनेतिक गलियारे से आई खबरों के अनुसार हम अध्यक्ष जीतनराम मांजी आने वाली 20 अगस्त को कोई महत्वपून फैसला ले सकते हैं उन्होंने 20 अगस्त को पार्टी की कोर कमीटी की मैठक बुलाई है पार्टी सूत्रों की माने तो इसी दिन जदियों से गटबंदन के संबंदों में कोई अंतिम फैसला लिया जा सकता है हाला कि गठबंदन की बात अभी फिलाल तैमानी जा रही है गठबंदन के स्वरूप और मिलने वाली सीटों को लेकर भी विचारव मर्श करेंगे पार्टी ने वैसे उन्हें इस संबंध में कोई भी निरने लेने को अधिकरित कर दिया है माना जा रहा है कि श्यामरजग के राजवत में जाने की खबर से उन पर भी जदियों में शामिल होने का दबाव बढ़ गया है नेता प्रतिबक्ष रिजस्वी आदव जमीनी स्तर पर प्रभावितों से मुलाकात कर रहे हैं प्रभावित लोग बता रहे हैं कि बाठ रहात और मदद के नाम पर खुली लूट हो रही है प्रभावित परिशान चल रहे हैं लेकिन मजाल है कि मुख्यमत्र नितीश कुमार की नीद टूटे भोजपुरी आक्षर सक्षरा सिंग ने सुषान सिंग राजपूत को लेकर लगाई नियाई की गुहार सुषान सिंग राजपूत के परिवार के लावा अब कई कलाकार भी उनके लिए नियाई की गुहार लगा रहे हैं इसी क्रम में भोजपूरी आक्षरस अक्षरा सिंग ने भी बीते दिन उन्हें न्याय दिलाने की मांग की है। जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सुशान्त को न्याय मिलना चाहिए। बिहार पुलिस ने जिस तरह से सुशान्त के लिए स्टैन लिया वो काफी सराहनी है। उन्होंने आगे कहा कि मामले में जाज कर रही। CBI की टीम सुशान्त को न्याय दिलाने में जुटी है। सुशान्त के दोस्त गनेश के द्वारा मांगी जा रही। सुरक्षा का भी अक्षिरा सिंग ने समर्थन किया है इतना ही नहीं उन्होंने कंगलारुनात के हर बयान को भी सही बताया है रेल्वे में नौकरी करने का मिला शांदार मौका रेल्वे में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं युवाओं के ले खुश खबरी North East Frontier Railway में Apprentice के 4,499 पदों पर भरती के लिए आवेदन मांगी गए है इन पदों के लिए उमेद्वारों का चैन 10 वी क्या धार पर किया जाएगा आवेदन प्रक्रिया 16 अगस 2020 से शुरू हो गई है इच्छो को मिद्वार विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने के अंतिम तारीख 15 सितमबर 2020 बताए गई है इच्छो को मिद्वार North East Frontier Railway के आधिकारिक वेबसाइट www.nfr.indianrailways.gov.in पर विजिट कर 15 सितमबर तक आवेदन कर सकते हैं श्रमसन साधन विभाग के सभी कर्मचारियों को दफतर बुलाने का जारी किया गया आदेश बिहार सरकार ने श्रमसन साधन विभाग के सारे कर्मचारियों के दफतर आने का फर्मा अंजारी कर दिया है नए आदेश के अनुसार विभाग के हर कर्मचारी अब दफतर आएंगे श्रम संसादन विभाग में अपने सभी कर्मियों को ओफिस आना अनिवार कर दिया है विभाग का यह तर्क है कि स्विक्रित पदो की तुलना में आधे ही पद पर कर्मी कारेरत है इसलिए सभी कर्मी हर हाल में आएं और फिर गौर करने की बात यह है कि विभाग के मंत्री विजय कुमार सिन्हा सहीत दर्जन भर कर्मी और अधिकारी COVID-19 के चपेट में आ चुके हैं फिर भी श्रम संसादन विभाग अपने कर्मचारियों को दफ्तर बुला रहा है नितीश सरकार के मंत्री की तब्यत बिगडी मुख्य मंत्री नितीश सरकार के क्याविनिट में एक मंत्री की तब्यत खराब चल रही है जिसके बाद उन्हें रविवार को शाम में एर आम्बुलेंस से दिल्ली पहतर रिलाज के लिए भेजा गया है आपको बता दे मंत्री विनुथ कुमार ने पिछले मही नहीं कोबर्ट-19 को मातर दे कर अपने घर वाप्ची की थी नीरज कुमार ने लालू तेजस्वी को एक बार फिर लिया निश्वाने पर विहार सरकार के सुचना एवं जनसंपर्क मंत्री नीरज कुमार ने एक बार फिर से निता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव और लालू प्रिसादी आदव पर निश्वाना साधा है जिसके तेट उन्होंने कहा कि तेजस्वी आदव यह कब समझेंगी कि प्राकरतिक आपदाएं राजनेतिक दृष्टी करन का साधर नहीं होती बलकि प्रभावित के सहायतार्थ उपलब्ध होने का वक्त है 2017 में बाढ़ के वक्त भी गंगा मया की क्रिपा बता करबार प्रभावितों को भाग्ये शालिक घोशित कर ज्यान बाट रहे थे कि जान बचयाईए दूध चड़ाईए और पूजा कीजे उन्होंने आगे कहा कि कुछ लोग प्रभावितों का मखाल उरा आनंदित हो रहे हैं लेकिन मुख्यमंत्र नितीश कुमार जी इस मामले में सम्वेदन शील है उन्होंने हमेशा कहा है कि सरकारी खाजाने पर पहला हग प्रभावितों का है सीमा बल भरती के लिए 1522 पदों पर निकाली गई रिखतिया सभी अभेर्थियों को www.ssbrectt.gov.in पर जा कर आविदन करना है। राज़िस से निकाले गए फात्मी ने राज़वत के नेट्रत उपर उठायी समय उचन जा रहा है। चुरागपासवान ने जदियों को लेकर फिर से कोरोना ज़ाज पर दिया बड़ा बयान चुरागपासवान और जदियों के बीच की रसा कसी साफतोर पर अब लोगों के सामने आ गई है वहीं चुराग पासवान ने बीते दिन एक बार फिर से जदियों के खिलाफ बोलते नजर आए हैं जिसकी तहट उन्होंने कहा है कि उन्हें नहीं जदियों से दूरी है और नहीं नजदी की बनाने का कोई शौक है वो बिहार के मामलों पर बिहारी होने के नाते अपनी जिम्मदारी समझते वे बार-बार सवाल उठा रहे हैं जमुई द्वारे पर पहुँचे चुराग पासवान ने बिहार में COVID-19 की ज़ाच को लेकर भी नाराजगी जाहिर की है उन्होंने कहा कि COVID-19 ज़ाच दो माध्यम से हो रही है जिसमें Rapid Antigen Kit से आई परिणाम बिल्कुल सही नहीं ठहराय जा सकते हैं RT-PCR से ज़ाच करवाना ज्यादा फितकारी होगा महींद्र सिंग धोनी के क्रिकट से सन्यास लेते ही सुब्रमन्यम स्वामी ने राजनीती में आने का दियान ने होता महींद्र सिंग धोनी ने अपने सन्यास की घोशना कर दी है जिसके बाद अब उन्हें राजनीती में लाने की तयारी की जा रही है माजपासांसस सुब्रमन्यम स्वामी ने इस बाबत अपनी प्रतिकिया दी है जिसके तहत उन्हों ने कहा है कि महींद्री सिंग धोनी को साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में मैदान में उतारना चाहिए आपकी लाजवाब कप्तानी और हुनर से महांतम क्रिकेटरों में श्रिमार दो बार के विश्वकप विजेता भारत के पूर्फ कप्तान महींद्री सिंग धोनी ने श्रनिवार कोई अंतराश्रे क्रिकेट को अलविदा कहकर पिछले एक साल से उनके भविश्यको लेकर लग अठकलों पर विराम लगा दिया है महिंद्र सिंग्धोनी क्रिकेट में रेटायर हो रहे हैं लेकिन बाकी किसी में उनकी बाधाओं से मकावला करने और क्रिकेट में टीम का नेत्रितु करने की छमता रही है उनकी जरूरत सारवजुनिक जीवन में उनने 2024 में होने वाले ल सामान के उपयोग के साथ ही मनाने का आवाहन करते वे कहाई के साल के दिवाली में चीन का कोई भी सामान इस्तमाल नहीं करने की कोशिश की जाएगी इसी करी में आने वाले 22 अगस्त को भगवान श्री गनेश जी का जन दिवस गनेश चतूरती को भी इस बार नए तरीके से मनाने के लिए cat ने तयारी शुरू कर दी है जिसके तहर बीते दिन मिर्टी गोबर और खात से बने परियावरन मित्र गनेश जी की कुछ प्रतिमा को जारी क्या गया है मोबाइल के बचाए लैन नाइन नमबर से भी चल सकता है WhatsApp चलाने के लिए सभी मोबाइल नंबर की जरुरत नहीं होगी अपने मोबाइल फोन टाबलेट लप्टॉप पर यूजर का country code डालना होगा जिसके बाद 10 अंकों का मोबाइल नंबर आपसे पूछा जाएगा जहां पर मोबाइल नमबर के बज़ाए लैन नमबर डालेंगे आपके वेरिफिकेशन, SMS या कॉलिंग के जर्ये आपके नमबर को वेरिफाई किया जाएगा जिसमें आपको कॉलिंग का विकल्प चुरना होगा कॉल करने के बाद आपको छेंग का OTP बताया जाएगा जिसको डालते ही आपका लैन नमबर वाट्साप पे इंसर्ट हो जाएगा कल हमारे दोहरा पुछेएगे सवाल का जवाब आपके से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रामहर्ष, राज, सलीम भाई, सिधी कुमारी, पपो कुमार, अखिल राज, रंधीर कुमार, अमरेश कुमार, पपो कुमार, स्वाती कुमारी, गौतम कुमार, शिफशंकर यादव, अमर्दीप कुमार, सूप्रिया कुमारी, राहुल कुमार और निदु कुमारी इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोग के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाफ की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाई लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है महें इंडर सिंग धोनी के सन्याज के बाद सुपरमनयम स्वामी द्वारा उन्हें दोहजार चौबिस के लोग सभाचुनाव में उतारने के सुझाव से आप कितने सहबत है अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्योब पर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें अगर आपे वीडियो मारा फेस्बूक पर देख रहें तो इस वीडियो को लाइक करें और जादा जादा श्रेयर करें धन्यवाद